अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Haider Tech. आज के इस एपिसोड में मैं आपको न्यू जनरेशन के लिए बनाई जाने वाली पर्सनल ट्रांसपोर्ट्स के बारे में बताने जा रहा हूं। So let's begin. Bugatti Divo दोस्तों स्पोर्ट्स कार से तो आप सभी वाकिफ होंगे। इससे ज़्यादा खूबसूरत और स्टाइलिश व्हीकल दुनिया में और कोई नहीं हो सकती। आजकल हर कंपनी ही एक दूसरे से ऊपर निकलने के लिए ऐसी ऐसी व्हीकल्स डिज़ाइन कर रही है जो एक से बढ़कर एक होती हैं। ये जो कार आप देख रहे हैं ये एक्चुअली एक स्पोर्ट्स कार है जिसे बुगाटी कंपनी ने डिज़ाइन किया है। इसके डेवलपर्स ने इसे हाइपर स्पोर्ट्स कार का नाम दिया है। इसे देखकर ऐसा लगता है जैसे ये फ्यूचर से आई हो। इस व्हीकल को 2018 में लॉन्च किया गया था। ये कार रोड पर 236 माइल्स पर आवर की स्पीड से चलती है। इसकी बॉडी को कार्बन फाइबर से बनाया गया है जो इसे बहुत ही ड्यूरेबल और लाइट वेट बनाता है। इस कार के अंदर दो लोगों की बैठने की जगह होती है। अगर इसकी फ्रंट और बैक लाइट्स की बात की जाए तो ये इतनी अट्रैक्टिव है कि ये वाकई में एक मास्टरपीस लगती है। ये लाइट्स 44 डिफरेंट सेक्शन पर मुश्तमिल हैं। इसके अंदर चार टर्बो इंजन लगाए गए हैं जो कि 1500 हॉर्स पावर की ताकत रखते हैं। इस व्हीकल की सिर्फ 40 कॉपीज बनाई गई थी जो कि सोल्ड आउट हो चुकी हैं। ये कार रियली मास्टरपीस है। Number seven Arcimoto F U V. दोस्तों वैसे तो आप सबने रोड पर चलते हुए बहुत से बाइक्स और बाईसाइकिल्स देखी होंगी, लेकिन इस तरह की इलेक्ट्रिक ट्राईसाइकिल आज से पहले आपने कभी नहीं देखी होगी। इसे कार की शेप पर डिजाइन किया गया है। इसके फ्रंट पर दो जबकि बैक पर एक व्हील लगाया गया है। ये व्हीकल रोड पर मौजूद तमाम व्हीकल से बिल्कुल डिफरेंट और यूनिक लगती है और हर किसी की अट्रैक्शन का बायस बनती है। इसे एक अमेरिकन कंपनी आर्किमोटो ने डिजाइन किया है और इन्होंने इसे एक फन यूटिलिटी व्हीकल का नाम दिया है। इसकी अपीयरेंस बहुत ही अनयूजुअल होती है। इसके फ्रंट पर मोटरसाइकिल हैंडल लगाया गया है जो इसे कंट्रोल करने में हेल्प करता है। रोड पर इसकी परफॉर्मेंस बिल्कुल एक इलेक्ट्रिक कार जैसी होती है। ये व्हीकल 120 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलती है, जब जबकि इसकी टोटल रेंज 160 किलोमीटर होती है। मोरओवर इसमें ब्लूटूथ साउंड सिस्टम और एक छोटा सा लगेज कंपार्टमेंट भी बनाया गया है जिसमें सामान वगैरह इजीली रखा जा सकता है। और सबसे मजे की बात यह है कि आपको इसे ड्राइव करने के लिए किसी लाइसेंस की भी जरूरत नहीं पड़ती और आप इसे एक स्टैंडर्ड बाइक की तरह कहीं भी पार्क कर सकते हैं। ये व्हीकल रियली बहुत अनयूजुअल है। Number six supersonic X B one. दोस्तों आमतौर पर ऐसी व्हीकल्स जो आपको एक सेकंड में एक शहर से दूसरे शहर तक पहुंचा दें, ऐसा सिर्फ साईफाई मूवीज में ही पॉसिबल है, लेकिन फ्यूचर में इस फैंटेसी को भी एक रियलिटी में बदल दिया जाएगा। ये जो पर्सनल व्हीकल आप देख रहे हैं इसे सुपरसोनिक कंपनी ने 2020 में इंट्रोड्यूस करवाया था। इस मॉडल की अपीयरेंस को देखकर ही इसकी मेन फीचर का अंदाजा लगाया जा सकता है। ये एक एयरक्राफ्ट है जिसे फ्यूचर में पर्सनल ट्रांसपोर्ट के लिए यूज किया जाएगा। अभी इसकी डेवलपमेंट पर काम हो रहा है। आप बिलीव नहीं करेंगे कि इसकी स्पीड 2700 किलोमीटर पर आवर होती है, जो कि बहुत ही इनक्रेडिबल है। इसके अंदर दो लोगों के बैठने की जगह बनाई गई है। इसके अलावा इस व्हीकल की बॉडी कार्बन फाइबर से बनाई गई है, जो कि इसे ड्यूरेबल और लाइट वेट बनाता है। और अगर इसकी लेंथ की बात की जाए तो ये सिर्फ 21 मीटर होती है। मजे की बात यह है कि इसकी टेस्ट फ्लाइट भी प्लान की जा रही है और इसके बाद आप इस एडवांस व्हीकल के साथ एक इंजॉयबल राइड ले सकेंगे।
ये रियली बहुत अमेजिंग है। एजनो प्लाडियम। दोस्तों अगर आप एक ऐसी कार खरीदना चाहते हैं जो कि क्लासी लुक भी दे और आप इसे ऑफ रोड भी यूज कर सकें तो ये व्हीकल आपके लिए बेस्ट रहेगी। इस, इस कार के डेवलपर्स ने इसे हाइपर लेमोजीन का नाम दिया है क्योंकि अगर इसे बैक साइड से देखा जाए तो ये बिल्कुल एक लेमोजीन की तरह लगती है और अगर इसकी फ्रंट लुक की बात की जाए तो ये व्हीकल रोल्स रॉयस जैसी क्लासी लुक देती है। इसे इटली में डिजाइन किया गया है और ये कार हर तरह के रास्तों पर इजीली मूव कर सकती है। इसकी टोटल लेंथ 6 मीटर होती है। इसके अलावा इस व्हीकल के अंदर 5.7 लीटर इंजन लगाया गया है जो कि 700 हॉर्स पावर की ताकत जनरेट करता है। ये कार सिर्फ 4 सेकंड में 0 टू 100 किलोमीटर तक पहुंच जाती है और अगर इसकी स्पीड की बात की जाए तो इसकी टॉप स्पीड 210 किलोमीटर पर आवर होती है। इसकी ट्रंक भी काफी बड़ी होती है जिसमें आप अपना सामान इजीली रख सकते हैं। मोर ओवर इसके अंदर लगाई गई वॉच रियल गोल्ड और प्लाटिनियम से बनाई गई है जो कि इसे और भी ज्यादा स्टाइलिश बनाती है। ये व्हीकल रियली इनक्रेडिबल है। नंबर 4 काबू वुल्फ वॉरियर। दोस्तों ये जो मॉडर्न और एडवांस व्हीकल आप देख रहे हैं ये एक इलेक्ट्रिक स्कूटर और मोटरसाइकिल दोनों से कहीं बढ़कर है। इसे चाइनीज कंपनी कार्बो ने डिजाइन किया है। ये व्हीकल सिटी के अंदर और ऑफ रोड दोनों जगह पर राइड करने के लिए बनाई गई है। इसके अंदर दो ड्राइविंग मोड्स होते हैं, टर्बो और इको मोड। टर्बो मोड को जंगलों और खराब रास्तों पर चलाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और इसके 28 सेंटीमीटर व्हील्स आपको खराब रास्तों में एक स्मूथ राइड प्रोवाइड करते हैं। इसमें लगाए गए शॉक ऑब्जर्वर्स इसे पथरीले रास्तों में चलने में मदद देते हैं। मोर ओवर इसके अंदर डिस्क ब्रेकिंग सिस्टम भी लगाया गया है जिसकी मदद से राइडर इसको इजीली स्टॉप भी कर सकता है। ऑफ रोड पर इसकी स्पीड 80 किलोमीटर पर आवर होती है और अगर आप इस व्हीकल को सिटी में यूज करना चाहते हैं तो आप इसे इको मोड पर चला सकते हैं। ये एक इलेक्ट्रिक व्हीकल है जिसे एक दफा कंप्लीट चार्ज करने पर 150 किलोमीटर का फासला तय किया जा सकता है। इसकी बॉडी को प्योर एल्यूमिनियम से बनाया गया है जो कि 150 केजी तक का लोड इजीली कैरी कर सकता है। ये सच में कमाल है। Number 3 E N V O electric snow car. दोस्तों जैसा कि हम सब जानते हैं कि स्नो पर चलने वाली व्हीकल्स बहुत ही आम हो चुकी हैं। इनमें आए दिन नए और एडवांस मॉडल्स रिलीज किए जा रहे हैं, लेकिन ये जो व्हीकल आप देख रहे हैं ये बिल्कुल एक यूनिक और एडवांस स्नो कार्ट है जिसे बच्चे, बड़े और किसी भी एज के लोग इजीली चला सकते हैं। इसे ई एन वी ओ कंपनी ने डिजाइन किया है और इनका कहना है कि ये वो पहली कंपनी है जिसने ऐसी व्हीकल क्रिएट की है। यूं तो इस व्हीकल की स्पीड इतनी इंप्रेसिव नहीं है कि इसे टॉप स्पीड में काउंट किया जाए, लेकिन फन करने के लिए इससे बेहतर व्हीकल और कोई नहीं हो सकती। इसकी लुक बहुत ही स्टाइलिश होती है जो कि किसी को भी अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेगी। ये व्हीकल कंप्लीटली इलेक्ट्रिक है और इसकी स्पीड 20 किलोमीटर पर आवर होती है जिसकी वजह से ये बच्चों के लिए भी सूटेबल है। ये एक बहुत ही लाइट वेट व्हीकल है। इसका वेट सिर्फ 45 किलोग्राम होता है। आप इसे हार्ड आइस, डीप स्नो और स्लश वगैरह पर भी इजीली चला सकते हैं। इसके अंदर 1200 वाट मोटर लगाई गई है और इसकी बैटरी को मुकम्मल चार्ज करने के बाद आप 50 किलोमीटर का फासला तय कर सकते हैं। वेल, अगर आप एक स्नो एरिया में रहते हैं तो ये व्हीकल आपके लिए बेस्ट रहेगी।
नंबर टू जेडी मिनी। दोस्तों सिटीज़ में ट्रैफिक बहुत ज़्यादा होने की वजह से लोग ज़्यादातर गाड़ियों में सफ़र करना पसंद नहीं करते क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है। इनकी जगह पर अल्टरनेटिव व्हीकल्स जैसे कि मोटर बाइक्स और इलेक्ट्रिक स्कूटर्स वगैरह यूज़ किए जाते हैं। ये जो स्मॉल और फोल्डेबल व्हीकल आप देख रहे हैं, ये एक इलेक्ट्रिक स्कूटर है जो कि मोटरसाइकिल और स्कूटर का कॉम्बिनेशन है। इसका सबसे मेन फीचर ये है कि ये स्कूटर फोल्डेबल होता है। आप इसे जब चाहें इजीली फोल्ड करके अपनी कार की ट्रंक में रख सकते हैं और जहां भी ज़रूरत पड़े इसे निकाल कर यूज कर सकते हैं। इस स्कूटर में पाँव रखने के लिए फुट रेस्ट भी बनाए गए हैं जो कि आपको ट्रैवलिंग के दौरान पूरी तरह रिलैक्स रखते हैं। इसे आप तंग और नैरो गलियों में भी इजीली ड्राइव कर सकते हैं। ये स्कूटर फोल्ड होकर एक व्हील की तरह का बन जाता है जिसकी चौड़ाई सिर्फ 70 सेंटीमीटर होती है और आप इसे इजीली होल्ड भी कर सकते हैं। इस व्हीकल की स्पीड 30 किलोमीटर पर आवर होती है और इसे कंप्लीट चार्ज करने के बाद आप इसे 25 किलोमीटर का फासला तय कर सकते हैं। मोर ओवर इसकी स्पीड को आप स्टीयरिंग पर लगी एलईडी स्क्रीन की मदद से एडजस्ट भी कर सकते हैं। वेल इनसाइड सिटी में ट्रैवल करने के लिए इससे बेहतर व्हीकल और कोई नहीं हो सकती। नंबर वन लेजर क्वाड अजूमा। दोस्तों ये बात सच है कि एटीवीज में भी बहुत से लग्जरी मॉडल्स आ चुके हैं। ये जो व्हीकल आप देख रहे हैं ये भी इन्हीं में से एक है। ये एटीवीज ऑल टेरेन व्हीकल्स की दुनिया में एक फरारी की हैसियत रखती है। ये व्हीकल इतनी अमेजिंग है कि आप इसे मड और ख़राब रास्तों पर चलाना पसंद नहीं करेंगे, लेकिन हकीकत ये है कि इस व्हीकल को ऑफ रोड चलाने के लिए ही बनाया गया है। इसे लेजर कंपनी ने डिजाइन किया है और इसको स्पेशली रेत पर चलाने के लिए बनाया गया था। ये एक फोर व्हील क्वाड बाइक है जिसकी बॉडी को फाइबर ग्लास और कार्बन फाइबर से बनाया गया है। इसके अंदर यामाहा GTS 1000 engine लगाया गया है जो कि 120 हॉर्स पावर की ताकत रखता है। वेल अभी ये मॉडल लॉन्च नहीं हुआ क्योंकि इसकी डेवलपमेंट पर काम हो रहा है। इसके अंदर फ्रंट बैक लाइट्स और रियर व्यू कैमरा भी लगाया जाएगा। ये एक बहुत ही स्टाइलिश और फ्यूचरिस्टिक लुकिंग व्हीकल है जिसकी लुक रियली अमेजिंग है।
दोस्तों अगर आप मेरे व्लॉगिंग चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो इस आइकन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।